नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंजू ओझा आज आपको पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित लाप्लास की निहारिका परिकल्पना के बारे में बताने जा रही हूँ। हम सभी जानते हैं कि ये जो परिकल्पना है वो अद्वैतवादी संकल्पना से संबंधित है, जिसका तात्पर्य है कि पृथ्वी की उत्पत्ति सिर्फ एक ही तारे से हुई मानी जाती है। पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में संभवतः सर्वप्रथम तर्कपूर्ण परिकल्पना का प्रतिपादन फ्रांसीसी वैज्ञानिक कास्ते द बफन द्वारा सन सत्रह सौ उनचास में किया गया। ग्रहों की उत्पत्ति में भाग लेने वाले तारों की संख्या के आधार पर वैज्ञानिक संकल्पनाओं को दो वर्गों में विभाजित किया गया है। नंबर वन है अद्वैतवादी संकल्पना, जिसके अनुसार पृथ्वी की उत्पत्ति एक ही तारे से हुई मानी जाती है, और दूसरी है द्वैतवादी संकल्पना, जिसके अनुसार पृथ्वी की उत्पत्ति दो तारों से मानी जाती है। यहाँ हम देख रहे हैं अद्वैतवादी संकल्पना। इस संकल्पना को पेरेंटल हाइपोथेसिस भी कहा जाता है, जिसके अनुसार ग्रहों तथा पृथ्वी की उत्पत्ति केवल एक ही तारे से हुई मानी जाती है। इस समस्या को सुलझाने के लिए अनेक विद्वानों ने अपने मत विभिन्न रूपों में प्रस्तुत किए हैं। इस दिशा में सर्वप्रथम प्रयास फ्रांसीसी कास्ते द बफन द्वारा किया गया। बाद में चलकर इमैनुअल कांट, लाप्लास, रॉश और लॉकियर ने भी अपने मत प्रस्तुत किए। यहाँ हम देख रहे हैं लाप्लास की निहारिका परिकल्पना के बारे में। तो फ्रांसीसी विद्वान लाप्लास ने अपना मत सन सत्रह सौ छियानवे में व्यक्त किया, जिसका वर्णन उन्होंने अपनी पुस्तक में किया है। लाप्लास ने कांट की कुछ गलतियों को दूर करके अपना संशोधित विचार व्यक्त किया है। कांट की परिकल्पना के मुख्य तीन दोष थे। नंबर वन, निहारिका अथवा आद्य पदार्थ के कणों के टकराव में पर्याप्त ऊष्मा उत्पन्न नहीं हो सकती है। नंबर टू, कणों के टकराव से गति उत्पन्न हो सकती है। और नंबर थ्री, आकार में वृद्धि के साथ गति में वृद्धि नहीं हो सकती है। लाप्लास ने कुछ कल्पनाएं भी की हैं जिन पर आधारित होकर उनका सिद्धांत आगे चलता है। नंबर वन है, प्रथम अर्थात निहारिका के ताप की समस्या हल करने के लिए उन्होंने ये मान लिया कि ब्रह्मांड में पहले से एक विशाल तप्त निहारिका थी। नंबर दो, यह निहारिका प्रारंभ से ही गतिशील थी। और नंबर थ्री, यह निहारिका निरंतर शीतल होकर आकार में सिकुड़ती गई। तो इन्होंने क्या है, प्रारंभ से ही मान लिया कि ब्रह्मांड में एक निहारिका थी जो गतिशील थी और जब वो निरंतर गतिशील करते हुए ठंडी होती है तो उसका आकार सिकुड़ने लगता है।
अतीत काल में ब्रह्मांड में एक गतिशील एवं तप्त महापिंड था, जिसको लाप्लास ने निहारिका नाम दिया। निहारिका की गति के कारण विकिरण द्वारा ऊष्मा का ह्रास होने लगा, जिस कारण इसका बहिर्भाग शीतल होने लगा। यानी निहारिका गति कर रही थी, गति करते करते वो ठंडी होने लगी विकिरण के कारण, तो उसका बाहर का भाग शीतल होने लगा। इस प्रकार निहारिका के निरंतर शीतल होने के कारण उसमें संकुचन होने लगा। हमने पहले बताया कि उन्होंने कुछ परिकल्पनाएं की हैं कि जैसे ही निहारिका ठंडी होगी, ठंडी होकर उसमें संकुचन होगा तो आकार और आयतन में ह्रास होने के कारण उसमें गति में वृद्धि होगी। तो परिणाम स्वरूप निहारिका के आकार और आयतन में ह्रास होने लगा। आयतन में कमी के कारण निहारिका की गति में निरंतर वृद्धि होने लगी। अत्यधिक गति के कारण केंद्रापसारित बल के कारण निहारिका के मध्यवर्ती भाग के पदार्थ भारहीन होने लगे तथा मध्य भाग बाहर की ओर उभरने लगा। ऊपरी भाग निरंतर शीतल होने के कारण अत्यधिक घना हो गया, परंतु यह ऊपरी भाग निचले भाग के साथ भ्रमण नहीं कर सका। इस प्रकार ऊपरी भाग निरंतर शीतल होते तथा सिकुड़ते मध्य भाग से छल्ला के रूप में पृथक होने लगा। कुछ समय बाद यह गोल छल्ला निहारिका से अलग होकर बाहर निकल आया तथा निहारिका का चक्कर लगाने लगा। लाप्लास के अनुसार निहारिका से केवल एक ही छल्ला बाहर निकला तथा बाद में यह छल्ला नौ ग्रहों में विभाजित हो गया, जबकि कांट के अनुसार निहारिका से नौ छल्ले निकले थे तथा प्रत्येक छल्ला एक दूसरे से दूर होता गया। प्रत्येक छल्ले के समस्त पदार्थ ने एक स्थान पर गांठ के रूप में एकत्रित होकर गर्म वायव्य ग्रंथि का रूप धारण कर लिया, जो आगे चलकर शीतल होकर ठोस बनकर ग्रह बन गई। इस प्रकार नौ ग्रहों का निर्माण हुआ। इस क्रिया की पुनरावृत्ति के कारण ग्रहों से उपग्रहों का निर्माण हुआ। निहारिका का अवशिष्ट भाग सूर्य बन गया। 19वीं शताब्दी के मध्य में फ्रांसीसी विद्वान रोश ने लाप्लास की परिकल्पना में संशोधन प्रस्तुत किया। अंत में ये हमारा विषय यहीं पर समाप्त होता है और अंत में आप सभी का धन्यवाद।